नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
विधानसभा में वित्त मंत्री ने पेश किया एक लाख सोलह हज़ार चार सौ अठारह करोड़ रुपए का बजट। Jharkhand की हेमंत सोरेन सरकार ने वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए एक लाख सोलह हज़ार चार सौ अठारह करोड़ रुपए का बजट पेश किया है। वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने कहा है कि यह सभी वर्ग के हितों को ध्यान में रखने वाला बजट है। Jharkhand की हेमंत सोरेन सरकार ने बेरोजगारी भत्ता, आंगनबाड़ी सेविकाओं का स्मार्टफोन, पॉलिटेक्निक कॉलेजों की स्थापना और जनता के लिए सस्ती दरों पर एयर एम्बुलेंस सेवा जैसे कई बड़े ऐलान किए हैं। कृषि क्षेत्र में विशेष रूप से सिंचाई परियोजनाओं पर इस बजट में काफ़ी फोकस किया गया है। बता दें, Jharkhand सरकार ने प्री स्कूलिंग को मजबूत बनाने के उद्देश्य से आंगनबाड़ी चलो अभियान की शुरुआत की है। वहीं आंगनबाड़ी सेविकाओं का स्मार्टफोन देने का ऐलान किया है। आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका के मानदेय में पाँच सौ और दो सौ पचास रुपये की वृद्धि की गई है। पाँच सौ रुपये प्रति वर्ष प्रीमियम पर आंगनबाड़ी सेविका सहायिका के लिए सामूहिक बीमा योजना का भी ऐलान किया गया है। वहीं सौ करोड़ रुपए की लागत से प्रदेश में आठ सौ नई आंगनबाड़ी भवनों का निर्माण भी किया जाएगा। गांव और गरीब के लिए बजट में कुछ भी नहीं मिला, बाबूलाल मरांडी। भाजपा विधायक दल के नेता सह पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि बजट में कृषि, किसान, सिंचाई व गांव को कुछ भी नहीं मिला है। इनके लिए बजट में किसी नई योजना को प्रावधान नहीं है। राज्य में साठ फीसदी आबादी के लिए महज बारह फीसदी राशि दी गई है। मरांडी ने कहा है कि विधानसभा में जब वित्त मंत्री बजट भाषण पढ़ रहे थे तभी अचानक मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन सदन से उठकर बाहर चले गए। यह हैरान करने वाली बात है कि वित्त मंत्री जब सदन में बजट पेश करे तो मुख्यमंत्री उठकर बाहर चले जाएं। इस मामले में कटाक्ष करते हुए बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि ऐसा लगता है हजारीबाग में चल रहे ईडी के छापे में तीन करोड़ मिलने की खबर से घबराए हेमंत जी असहज होकर परेशानी में बाहर निकल गए। Jharkhand के युवाओं को नौकरी नहीं मिलने पर सरकार देगी प्रोत्साहन राशि। शुक्रवार को Jharkhand के वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने साल 2023-24 के लिए Jharkhand का बजट पेश किया। बजट उन्होंने शिक्षा क्षेत्र के लिए कई घोषणाएं की है। बजट भाषण के दौरान उन्होंने कहा है कि प्रारंभिक शिक्षा और गुणवत्तापूर्ण शिक्षा सरकार की प्राथमिकता है और इसके लिए सरकार हर तरीके से काम कर रही है। उन्होंने कहा है कि राजकीय शिक्षा विकास में हम काम कर रहे हैं। 1825 पंचायत में जीरो ड्रॉप आउट घोषित किया गया है। उन्होंने कहा है कि राज्य के उन विद्यालयों में जहां बालक और बालिकाओं के लिए अलग अलग शौचालय नहीं है, उनके लिए अलग अलग शौचालय के निर्माण के लिए योजना तय की गई है। वहीं अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अल्पसंख्यक कल्याण योजना के तहत के लिए मिलने वाली छात्रवृत्ति में भी बढ़ोतरी की गई है। इस समाज के लोगों को स्वरोजगार उपलब्ध कराने के लिए कम दर पर लोन उपलब्ध कराया जा रहा है और इसके तहत पैंसठ सौ आवेदन अभी तक प्राप्त हुए हैं।
राजधानी Ranchi में बर्ड फ्लू ने दी दस्तक। बोकारो के बाद अब राजधानी Ranchi के नगर निगम क्षेत्र में भी बर्ड फ्लू ने दस्तक दे दी है। पिछले दिनों राजधानी के करमटोली ओल्ड जेल मोड़ के पास एक निजी कुक्कुट पालक के यहां अचानक मुर्गियों के मरने की खबर मिलने के बाद पशुपालन विभाग ने सैंपल जांच के लिए मध्य प्रदेश के भोपाल स्थित national institute high security animal disease diagnostic lab भेजा था, जहां से मुर्गियों की मौत की वजह बर्ड फ्लू बताई गई है। भोपाल के अत्याधुनिक सरकारी लैब में बर्ड फ्लू की पुष्टि होने के बाद पशुपालन विभाग हरकत में आ गया है। बता दें, Ranchi के शहरी इलाके में H five N one avian influenza virus से मुर्गियों की मौत की पुष्टि होने के बाद पशुपालन निदेशक चंदन कुमार ने Ranchi के डीसी को पत्र लिखा है और बर्ड फ्लू के रोकथाम और नियंत्रण के लिए भारत सरकार के एक्शन प्लान के तहत कार्य योजना बनाने को कहा है। ईडी ने की चौदह ठिकानों पर छापेमारी, तीन करोड़ नकदी बरामद। निलंबित आईएएस पूजा सिंघल से जुड़े अवैध खनन मामले में ईडी ने शुक्रवार को Jharkhand राज्य खनिज विकास निगम के प्रोजेक्ट मैनेजर अशोक कुमार, हजारीबाग के कारोबारी मोहम्मद इजहार अंसारी से जुड़े Ranchi, हजारीबाग व रामगढ़ के चौदह ठिकानों पर छापेमारी की है। बता दें, देर रात तक छापेमारी जारी रही। इस दरमियान हजारीबाग में पेलावल रोड मिल्लत कॉलोनी स्थित यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के समीप रहने वाले कारोबारी मोहम्मद इजहार अंसारी के आवास से ईडी ने तीन करोड़ रुपए से अधिक की नकदी बरामद की है। Jharkhand में खेती किसानी को बढ़ावे के लिए छियालीस सौ सत्ताईस करोड़। उड़ीसा की तर्ज पर Jharkhand में मोटे अनाज उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए मिलेट मिशन योजना की शुरुआत होगी। इसके लिए पचास करोड़ रुपए का बजट प्रस्तावित है। इसके तहत श्री अन्न के अधिकाधिक उत्पादन का लक्ष्य रखा गया है। वहीं कई नई योजनाओं की जानकारी दी गई। वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कृषि एवं संबद्ध प्रक्षेत्र के लिए बजट में ग्यारह पॉइंट आठ चार प्रतिशत की वृद्धि करते हुए करीब छियालीस सौ सत्ताईस करोड़ रुपए का बजट प्रस्तावित किया है। बता दें, वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने श्री अन्न योजना के तहत मोटे अनाज ज्वार, रागी, बाजरा, कुट्टू, रामदाना, कंगनदी, कुटकी, कोदी, चीना एवं सावा के आधिकारिक उत्पादन का लक्ष्य रखा है। तमिलनाडु में फंसे मजदूरों को सकुशल वापस लाने के लिए Jharkhand टीम रवाना। तमिलनाडु के कांचीपुरम के किल्लूर गांव में Jharkhand के प्रवासी मजदूरों के फंसे होने एवं चेन्नई के कुछ स्थानों से संबंधित बीभत्स वीडियो सोशल मीडिया पर प्राप्त होने के बाद मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने इस मामले में संज्ञान लिया है और संवेदनशीलता दिखाते हुए तत्काल अफसरों को मजदूरों को सकुशल वापस लाने का आदेश दिया। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के निर्देश पर संबंधित मामले की जांच कर एवं संबंधित विभाग के पदाधिकारियों से संपर्क स्थापित कर प्रवासी मजदूरों का भुगतान कराते हुए उनको सकुशल वापस अपने राज्य लाया जाए। Jharkhand के cm Hemant सोरेन के आदेश के बाद Jharkhand पुलिस ने राज्य पुलिस के वरीय एवं कनीय पुलिस पदाधिकारी एवं श्रम नियोजन प्रशिक्षण एवं कौशल विकास विभाग ने पदाधिकारियों व राज्य प्रवासी कंट्रोल रूम के सम्मिलित टीम को शुक्रवार को मौके पर जाने के लिए रवाना कर दिया है।
उच्च शिक्षा के लिए गुरुजी क्रेडिट कार्ड योजना। Jharkhand में छात्रों को उच्च शिक्षा के लिए गुरुजी क्रेडिट कार्ड योजना व प्रतियोगिता परीक्षा के लिए निःशुल्क कोचिंग की व्यवस्था की जाएगी। इसके लिए मुख्यमंत्री शिक्षा प्रोत्साहन योजना और एकलव्य प्रशिक्षण योजना चलाई जाएगी। इसके लिए राज्य के सैंतीस हज़ार छात्र छात्राओं को लाभान्वित करने का लक्ष्य तय किया गया है। बता दें, Jharkhand में 2023-24 में छह पॉलिटेक्निक संस्थानों का निर्माण भी होगा, जबकि नवनिर्मित आठ पॉलिटेक्निक में नए सत्र से पढ़ाई शुरू कर दी जाएगी। राज्य सरकार ने बजट में इसके लिए प्रावधान कर दिए हैं। राज्य की तकनीकी शिक्षा में नामांकन अनुपात में वृद्धि के लिए बरही, बुड्डू, पतरातू, चाईबासा, जमशेदपुर और खूंटी के नॉलेज सिटी में नए पॉलिटेक्निक खोले जाने का प्रस्ताव है। Jharkhand की सैंतीस हज़ार छः सौ छत्तीस आंगनवाड़ी सेविकाओं को स्मार्टफोन। Jharkhand की सभी सैंतीस हज़ार छः सौ छत्तीस आंगनवाड़ी सेविकाओं को स्मार्टफोन दिया जाएगा। आंगनबाड़ी सेविकाओं को आधुनिक सूचना तंत्र से जोड़ने के लिए राज्य सरकार ने स्मार्टफोन देने का निर्णय लिया है। वर्ष 2023-24 में सेविकाओं को यह उपलब्ध कराया जाएगा। सेविकाओं व सहायिकाओं के चयन व मानदेय नियमावली का गठन किया गया है। इनके मासिक मानदेय में इकतीस सौ से लेकर अड़तालीस सौ रुपये की बढ़ोतरी की जा चुकी है। वहीं आंगनबाड़ी सेविकाओं के मानदेय में पाँच सौ रुपये और सहायिकाओं के मानदेय में दो सौ पचास रुपये की बढ़ोतरी की जाएगी। एक लाख चालीस हजार युवक युवतियों को कौशल प्रशिक्षण का लक्ष्य। मुख्यमंत्री सारथी योजना के अंतर्गत आगामी वित्त वर्ष में राज्य के एक लाख चालीस हजार युवक युवतियों को कौशल प्रशिक्षण दिए जाने का लक्ष्य है। प्रशिक्षण के बाद रोजगार नहीं मिलने की स्थिति में छः माह तक पुरुषों को एक हजार रुपये प्रति माह और महिलाओं और दिव्यांगों को पंद्रह सौ रुपये प्रति माह दिया जाना है। वहीं वर्ष 2023-24 में श्रम नियोजन एवं प्रशिक्षण विभाग के लिए बजट में सड़सठ प्रतिशत की वृद्धि करते हुए नौ सौ पचासी पॉइंट आठ पाँच करोड़ रुपए प्रस्तावित है। बता दें, राज्य के युवाओं को रोजगार के बेहतर अवसर मुहैया कराने के उद्देश्य से वर्ष 2023-24 में आईटीआई संस्थानों की आधारभूत संरचना के सुदृढ़ीकरण, पाठ्यक्रम में अपग्रेडेशन और नए व आधुनिक तकनीकों के उपयोग से बेहतर शिक्षा व्यवस्था उपलब्ध कराने का प्रस्ताव।